नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi में तीन मुख्यमंत्रियों की मुलाकात पर बीजेपी का निशाना। Jharkhand आए दिल्ली और पंजाब के मुख्यमंत्रियों की शुक्रवार को सीएम हेमंत सोरेन से मुलाकात पर भारतीय जनता पार्टी ने कटाक्ष किया है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने प्रहार करते हुए कहा है कि तीन मुख्यमंत्रियों के संगम ने भगवान बिरसा मुंडा की पवित्र भूमि को अपवित्र किया है। उन्होंने कहा है कि भ्रष्टाचारी दल एकजुटता की कर रहे कवायद और मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। सांसद दीपक प्रकाश ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पर काम हो रही है। देश भर में भ्रष्टाचार के खिलाफ केंद्रीय जांच एजेंसियों की दबिश बढ़ी है, जिसके कारण भ्रष्टाचारी और उनके संरक्षण बेचैन हैं। उन्होंने कहा है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करने वालों की पोल खुल गई है और पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा है कि इस सरकार की कथनी और करनी में काफ़ी अंतर है। पंजाब के मुख्यमंत्री का चरित्र भी जगजाहिर है। पंजाब में डेढ़ वर्षों में ही दो मंत्री विजय सिंगला और सौजा सिंह को भ्रष्टाचार के आरोप में भाजपा के आंदोलन पर बर्खास्त करना पड़ा है। Jharkhand में भीषण गर्मी पड़ रही है। मौसम विभाग की माने तो सुबह में तेरह जून तक तेज गर्मी पड़ेगी। तेरह जून की शाम को आसमान में बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। वहीं सुबह में चौदह जून से मानसून से पहले की बारिश शुरू हो जाएगी। इसके बाद लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग का कहना है कि इस बार Jharkhand में मानसून देरी से दस्तक देगा। समाचार एजेंसी यूनिवार्ता की रिपोर्ट के मुताबिक दक्षिणी राज्य केरल में मानसून के आने में देरी हो रही है, जिसके कारण Jharkhand में मानसून देरी से पहुंचेगा। अनुमान है कि Jharkhand में जून 18 से 19 तक राज्य में मानसून की गतिविधियां शुरू हो जाएगी। हजारीबाग के 1800 सरकारी स्कूलों में 16 जून से शुरू हो रही है back to school campaign. Hazaribagh जिले के लगभग 1800 सरकारी स्कूलों में 16 जून से बैक टू स्कूल कैंपेन कार्यक्रम चलेगा। इसमें बच्चों के नामांकन एवं ठहराव पर शिक्षा अधिकारी एवं कर्मचारी काम करेंगे। स्कूल से दूर रहने वाले एवं ड्रॉप आउट 6 से 18 आयु वर्ग के बच्चों को जोड़ा जाएगा। स्कूल से जोड़ने के बाद सभी बच्चों को शिक्षित बनाना है। यह कार्यक्रम एक महीने तक चलेगा। इसका समापन 15 जुलाई को किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार का पत्र मिलते ही हजारीबाग के शिक्षा अधिकारी कार्यक्रम की रूपरेखा बनाने में जुटे हैं। बता दें, पहले के एक सर्वे में हजारीबाग जिले भर में 207 बच्चे ड्रॉप आउट मिले हैं। प्रारंभिक स्कूल में 6 से 14 एवं उच्चतर स्कूल में 14 से 18 आयु वर्ग के बच्चों की पहचान की गई है।
Cm Hemant का केंद्र सरकार पर हमला। केंद्र सरकार के एक अध्यादेश के खिलाफ विपक्ष को एकजुट करने दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और पंजाब के सीएम भगवंत मान गुरुवार को Ranchi पहुंचे। शुक्रवार को दोनों मुख्यमंत्रियों ने Jharkhand के Cm Hemant सोरेन से मुलाकात की। इस दौरान Cm Hemant ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। कहा है कि केंद्र सरकार देश में चुनी हुई सरकार को काम करने नहीं देना चाहती। उन्होंने कहा कि इसका मतलब सीधे जनता पर प्रहार करना होता है। आगामी लोकसभा चुनाव में देश की जनता बीजेपी को जरूर सबक सिखाएगी। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार की हर वक्त कोशिश रहती है कि गैर भाजपा शासित राज्य के सरकारों को परेशान करे। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार संघीय ढांचे की बात जरूर करती है, लेकिन काम इसके उलट होता है। राजीव अरुण एक्का मामले में आयोग ने बाबूलाल से मांगा वायरल वीडियो से संबंधित साक्ष्य। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का के वायरल वीडियो की जांच के लिए गठित आयोग ने पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी से साक्ष्य मांगा है। श्री मरांडी को नोटिस भेजकर आयोग ने वायरल वीडियो से संबंधित सभी साक्ष्य उपलब्ध कराने के लिए कहा है। आयोग ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का को भी नोटिस दिया है। श्री एक्का से 15 जून तक वायरल वीडियो से संबंधित जानकारी मांगी गई। आपको बता दें कि श्री मरांडी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मुख्यमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव का एक वीडियो जारी किया था। वीडियो में श्री एक्का किसी के निजी कार्यालय में बैठकर सरकारी फाइलों का निपटारा कर रहे थे। एक कार्यालय विशाल चौधरी नाम के व्यक्ति का बताया गया है। केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच तकरार नहीं हो रही कम। केंद्र सरकार के एक अध्यादेश के बाद दिल्ली और केंद्र सरकार के बीच तकरार कम नहीं हो रही है। अब केंद्र सरकार के खिलाफ सभी विपक्षी दल को एकजुट करने की कोशिश दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान कर रहे हैं। इसी कड़ी में दिल्ली और पंजाब के मुख्यमंत्री आप सांसद संजय सिंह समेत अन्य नेताओं ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गुरुवार को मुलाकात किया। केंद्र सरकार के खिलाफ अब तक अरविंद केजरीवाल को कांग्रेस सहित कई विपक्षी दलों का समर्थन मिला है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी इस मुद्दे पर बात हुई। बता दें कि दिल्ली सरकार को कोर्ट से अधिकारियों के तबादले का अधिकार मिला था, लेकिन केंद्र सरकार ने एक बिल सांसद से पास कर अधिकारियों का ट्रांसफर पोस्टिंग की जिम्मेदारी वापस लेफ्टिनेंट जनरल को दिया है, जिसके बाद से दोनों सरकार और एलजी के बीच तानाशाही तेज हो गई है। Jharkhand सरकार शुरू की स्पॉट टेस्टिंग। Jharkhand सरकार ने स्पॉट टेस्टिंग शुरू की है। यह स्पॉट टेस्टिंग एक ऐसी प्रणाली है जिसके तहत block resource person, cluster resource person school निरीक्षण के दौरान हर एक स्कूल में रैंडमली तीन बच्चों को चुना जाता है। फिर सभी बच्चों का सर्वे किया जाता है। जो चीज़ें बच्चों को पढ़ाई जा रही है वह उसे कितना सीख पा रहे हैं। इस सर्वे में सभी स्टूडेंट का हिंदी, गणित और अंग्रेजी विषय में परीक्षा किया जाएगा।
बता दें, जहां बच्चों के मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मक की जांच की जाती है, वहीं स्पॉट टेस्टिंग के जरिए Jharkhand में महामारी से पहले के महीनों में प्रति माह दो लाख बच्चों के सीखने के परिणाम डेटा एकत्रित किया गया है। यह राज्य के सभी बच्चों का लगभग पाँच प्रतिशत है। गुमला में अगवा कर नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म, पाँच के खिलाफ मामला दर्ज। गुमला में एक नाबालिग लड़की के साथ पाँच युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया है। पीड़िता की उम्र पंद्रह वर्ष है। शादी समारोह से अगवा कर उसके साथ दुष्कर्म किया गया। पीड़िता के साथ आरोपियों ने मारपीट भी किया है। साथ ही पुलिस व ग्रामीणों को बताने पर जान से मारने की धमकी दिया है। धमकी के कारण पीड़िता एक दिन बाद थाना आकर घटना की जानकारी दी। इसके बाद पुलिस ने केस दर्ज कर आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। बता दें, धोधरा गांव के समीर उरांव व ब्रिज उरांव सहित अन्य तीन युवकों को आरोपी बनाया गया है। छह लाख का इनामी सब जोनल कमांडर लजीम अंसारी ढेर। गुमला पुलिस को भाकपा माओवादी के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है। चैनपुर थाना के टोंगो सेमल बरटोली जंगल में पुलिस और भाकपा माओवादी के बीच भीषण मुठभेड़ हुई, जिसमें छह लाख रुपए का इनामी सब जोनल कमांडर लजीम अंसारी मारा गया। लजीम पर Jharkhand पुलिस ने पाँच लाख और एनआईए ने एक लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। घटना शुक्रवार की देर शाम की है। लजीम के मारे जाने के बाद सब जोनल कमांडर रघु उरांव व खुदी मुंडा सहित दो अन्य नक्सली भागने में सफल रहे। पुलिस इन चारों नक्सलियों को भी जंगल में घेरने में लगी हुई है। उत्तर प्रदेश से अगवा दो बच्चे कोडरमा गिरिडीह में बरामद। उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों से बच्चों का अपहरण कर उन्हें बेच देने के मामले का पुलिस ने खुलासा करते हुए इस गिरोह के पांच सदस्यों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में दो पुरुष और तीन महिलाएं शामिल हैं। यूपी पुलिस ने प्रयागराज से अगवा तीन वर्षीय बच्चे को कोडरमा के चंदवारा थाना क्षेत्र निवासी संतोष नामक व्यक्ति के पास से, तो मिर्जापुर से अगवा चार वर्षीय बच्ची को गिरिडीह के सरिया थाना क्षेत्र निवासी सुनीता देवी के पास से बरामद किया है। नक्सली राजेश का गुमला में डैम किनारे हुआ अंतिम संस्कार। एक जून को आंजन जंगल में पुलिस के साथ हुए मुठभेड़ में मारे गए भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर राजेश उरांव के शव को गांव ले जाने से परिजनों ने इनकार कर दिया। परिजनों का कहना था कि राजेश ने कई लोगों की जान ली है, उसके कारण गांव की बदनामी हुई है, इसलिए नक्सली के शव को गांव नहीं ले जा सकते। अंत में प्रशासन की पहल के बाद नक्सली के शव को करमटोली स्थित डैम के किनारे अंतिम संस्कार किया गया। हालांकि प्रशासन के समझाने के बाद गांव से मृतक नक्सली का भाई एवं कुछ युवक गुमला पहुंचे थे। उनकी उपस्थिति में नक्सली के शव का अंतिम संस्कार हुआ है।
खरसावां विधानसभा क्षेत्र में एक सौ सैंतीस जनजातीय कला भवन बनेंगे। खरसावां की बिट्टापुर पंचायत के नारायणडीह गांव में शुक्रवार को प्रशासन की ओर से विशेष शिविर का आयोजन कर लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिया गया। कार्यक्रम में पहुंचे स्थानीय विधायक दशरथ गगई ने एक पॉइंट छः आठ करोड़ की लागत से सात योजनाओं का शिलान्यास किया। साथ ही उनासी लाभुकों में अड़तीस पॉइंट एक तीन लाख के परिसंपत्तियों का वितरण किया। लोगों को संबोधित करते विधायक दशरथ गगई ने कहा है कि खरसावां विधानसभा के सभी क्षेत्र के गांवों में बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। उन्होंने कहा है कि वो रोजाना जनता के बीच 24 में से 12 घंटे गुजारते हैं ताकि जन समस्याओं से अवगत होकर उनका निराकरण किया जा सके। खूंटी पुलिस ने पीएलएफआई का एरिया कमांडर सहित चार को किया गिरफ्तार। खूंटी जिला पुलिस को नक्सली संगठन पीएलएफआई के खिलाफ लगातार सफलता मिल रही है। जिला पुलिस ने सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन के साथ मिलकर पीएलएफआई के एरिया कमांडर सहित चार नक्सली की गिरफ्तारी की है। साथ ही उसके पास से कई हथियार और वाहन बरामद किए हैं। इस बात की जानकारी एसपी अमन कुमार ने पत्रकारों को दी है। बता दें, एसपी अमन कुमार ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर जरियागढ़ थाना क्षेत्र के रेंगड़े जंगल से चारों नक्सली को गिरफ्तार किया गया। 16 जुलाई को होगी पारा मेडिकल प्रवेश परीक्षा। राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी पारा मेडिकल व फार्मेसी संस्थानों में शैक्षणिक सत्र तेईस चौबीस में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू हो गई है। इन पाठ्यक्रमों में नामांकन पारा मेडिकल प्रवेश परीक्षा 2023 के माध्यम से होगी। यह प्रवेश परीक्षा 16 जुलाई को Ranchi के विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद द्वारा आयोजित होने वाली इस प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन 25 जून तक भरे जाएंगे। वहीं ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार की त्रुटि का संशोधन 26 एवं 27 जून को किया जा सकेगा। मध्यम और लघु उद्योग देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राज्य के उद्योग जगत से जुड़े व्यवसायियों को महाराष्ट्र और तमिलनाडु की तर्ज पर Jharkhand में भी लघु और मध्यम उद्योगों के प्रोत्साहन के लिए प्रयास करने की अपील की है। Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries के वर्तमान सत्र की पत्रिका के द्वितीय संस्करण का विमोचन करते हुए शुक्रवार को चैम्बर भवन में राज्यपाल ने कहा है कि अर्थशास्त्रियों द्वारा यह स्वीकार किया गया है कि मध्य और लघु उद्योग हमारे देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ हैं। सकल घरेलू उत्पाद का एक महत्वपूर्ण हिस्सा सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों के माध्यम से कम निवेश के साथ शुरू होता है। ऐसे में आवश्यकता इस बात की है कि इस सेक्टर को विशेष प्रोत्साहन दिया जाए। धन्यवाद।